Vasant aaya. जैसे बहन दा कहती है, ऐसे किसी बंगले के किसी तरु अशोक पर कोई चिड़िया कूकी। चलती सड़क के किनारे लाल बजरी पर चुरमुराए पांव तले, ऊंचे तरुवर से गिरे बड़े बड़े पियराए पत्ते। कोई छः बजे सुबह जैसे गर्म पानी से नहाई हो, खिली हुई हवा आई, फिरकी सी आई, चली गई। ऐसे फुटपाथ पर चलते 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 कल मैंने जाना कि Vasant aaya और यह कैलेंडर से मालूम था। अमुक दिन अमुक बार मदन महीने की होवेगी पंचमी। दफ्तर में छुट्टी थी, यह था प्रमाण। जैसा कि कविता का नाम है Vasant aaya, यानी वसंत के आने से संबंधित जानकारी है, कविता का विषय है। और जैसा कि कविता की जो संक्षिप्त जानकारी कवि के जीवन परिचय में हमने पढ़ी और उससे हमें ये पता चला कि कवि जो है इस कविता के माध्यम से अपने विचार को प्रकट करते हुए ये चिंता जताता है कि कैसे लोग जो हैं प्रकृति द्वारा दिए गए जो चिन्ह हैं कि यह ऋतु अब आगमन कर रही है, लोग भूल गए हैं। अब उन चीज़ों के बारे में लोग कैलेंडर से जानते हैं और अपने दफ्तरों में होने वाली छुट्टी से जानते हैं। वसंत आने का जो प्रकृति चिन्ह देती है, पहले लोग प्रकृति के माध्यम से उसे पहचाना करते थे कि अगर ऐसे चिन्ह देखने को मिल रहे हैं मतलब यह ऋतु जो है वो आने वाली है। लेकिन अब यह ऋतु ना तो उसके चिन्ह किसी को मालूम है, ना पहचानने की क्षमता है और ना ही उसे पहचानने के लिए किसी के पास फुर्सत है। और यही चिंता व्यक्त करते हुए कवि ने यह कविता लिखी है, Vasant aaya. कविता का अर्थ समझते हैं। जैसे बहन दा कहती है, दा का अर्थ होता है बड़ा भाई। कोई बहन जैसे अपने बड़े भाई को प्यार से और स्नेह से और सरल भाव से दा बोल कर पुकारती है और उसमें जो स्नेह होता है, जो मिठास होती है, वही मिठास वसंत के आने पर जब एक चिड़िया पेड़ पर बैठकर कूकती है यानी चहचहाती है, वैसी ही मिठास और स्नेह सुनने को मिलता है। यानी कवि जो है ये बता रहे हैं कि जिस तरीके से प्रकृति का एक हिस्सा होने के कारण जब चिड़िया जो है अपनी मीठी आवाज़ से पेड़ पर बैठकर चहचहाती है तो वही मिठास और साथ में बहन, छोटी बहन का बड़े भाई को प्यार से दा कहकर पुकारना, दोनों में एक जैसी ही मिठास सुनाई देती है। जैसे बहन दा कहती है, ऐसे किसी बंगले के किसी तरु यानी किसी पेड़, यानी कोई बंगला है उसमें अशोक का तरु है और उस पर चिड़िया बैठी हुई हैं और वो चहचहा रही हैं। क्यों? Vasant aaya है और वसंत आने के ये चिन्ह है, ये चिन्ह है जो यहाँ पर कुछ चिन्ह कवि बताएगा कि ये चिन्ह देखने को जो मिलते हैं तो समझ लीजिए वसंत आ गया है। फिर अगला चिन्ह वो बताते हैं कि चलती सड़क के किनारे लाल बजरी पर चुरमुराए पांव तले। अब जैसे कि वसंत आता है तो पेड़ के जितने भी पुराने पत्ते होते हैं वो सूख कर नीचे गिर जाते हैं और सूख कर गिरने की वजह से वो और भी ज़्यादा सख्त हो जाते हैं और जब उनके ऊपर लोग चलते हैं तो सूखने की वजह से वो चुरमुराने की आवाज़ देते हैं। तो चलती सड़क के किनारे लाल बजरी पर चुरमुराए पांव तले, ऊंचे तरवर से गिरे बड़े बड़े पियराए पत्ते। पेड़ों से वो पत्ते पीले पड़कर सूख कर ज़मीन पर गिरे पड़े रहते हैं और हवा के ज़रिए इधर से उधर उड़ते फिरते रहते हैं और आते जाते लोगों के पैरों के नीचे पड़ते हैं और फिर जैसे ही वो पैरों के नीचे पड़ते हैं तो उनके चुरमुराने की आवाज़ आती है। कोई छः बजे सुबह जैसे गर्म पानी से नहाई हो, खिली हुई हवाई फिरकी सी आई चली गई। अब यहाँ पर मानवीकरण अलंकार ये देखने को मिल रहा है। हवा को मानव का रूप दिया है, जैसे वो गर्म पानी से नहा कर आई हो, नायिका के रूप में प्रस्तुत किया जा रहा है। कवि कहते हैं कि वसंत के महीने में सुबह की जो हवा होती है वह ऐसा लगता है कि सुबह सुबह जैसे वो गर्म पानी से नहा कर आई हो और फिरकी की तरह गोल गोल घूमती हुई आकर हमारे पास से चली गई हो। खिली हुई हवा आई, फिरकी सी आई और फिर चली गई। जिस तरीके से बच्चों के खेलने की जो फिरकी होती है वो उसे गोल गोल घुमाते हैं और गोल गोल घूमने के बाद कुछ देर बाद वो फिरकी घूम कर रुक जाती है, वैसे ही वो हवा आती है गोल गोल फिरकी की तरह घूमते हुए और घूम कर हमारे पास आते हुए वापस चली जाती है। तो ये सारे वसंत के आने के चिन्ह हैं। ये चिन्ह है कि चिड़िया कूकती है और उसके बाद सड़कों पर हमें सूखे पत्तों के चुरमुराने की आवाज़ आती है, जो कि बड़े बड़े पेड़ों से वो पत्ते पीले पड़कर गिर जाते हैं और हवा जो है सुबह सुबह ऐसे तन को छूती है जैसे वो गर्म पानी से नहा कर आई हो और खिली हुई वो हवा जो है आती है फिरकी की तरह गोल गोल घूमते हुए और गोल गोल घूमते हुए हमारे पास से ही वापस भी चली जाती है। ऐसे ही फुटपाथ पर चलते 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 उन्होंने ये महसूस किया। फिर कल मैंने जाना कि वसंत आया। उन्होंने ये सारी चीज़ें महसूस की, लेकिन उनको ये समझ नहीं आया अभी तक कि ये वसंत आ चुका है और उसी के चिन्ह देखने को मिल रहे हैं, प्रकृति द्वारा ये संकेत मिल रहे हैं कि वसंत आ गया है। पर उन्होंने अभी तक ये नहीं जाना था कि ये वसंत आने के संकेत हैं। उन्होंने कल जाना कि वसंत आया। कैसे जाना? कैलेंडर से, और ये उन्हें कैलेंडर से मालूम हुआ। अमुक दिन अमुक बार मदन महीने की होवेगी पंचमी, वसंत पंचमी सभी जानते हैं।
कवि कहते हैं कि अमुक दिन, यानी इस तरीके से इस दिन और इस महीने में जो है वसंत पंचमी आएगी और इस बात का प्रमाण देने के लिए दफ्तर में जब छुट्टी हुई तो यह प्रमाणित हो गया कि वसंत आ गया है। अमुक बार मदन महीने में, मदन महीने मतलब मदन का मतलब होता है जो काम देवता होते हैं और उनका जो प्रिय ऋतु उनसे संबंधित मानी जाती है वो वसंत ऋतु मानी जाती है। इसी के लिए मदन महीना बोला जा रहा है वसंत ऋतु को। वसंत के आने का जो मौसम होता है, महीना होता है, उसको मदन महीना बोला जा रहा है। तो अमुक दिन अमुक बार मदन महीने की होवेगी पंचमी। कवि को ये सब संकेत देखने के बावजूद भी यह पता तब चला कि वसंत आ चुका है जब उन्होंने उनसे कैलेंडर से मालूम किया और साथ ही इस चीज़ का प्रमाण उन्हें तब और भी ज़्यादा मिल गया जब दफ्तर में उनको वसंत आने की, वसंत पंचमी की जो है छुट्टी मिली। तो इस तरीके से लोग प्रकृति से किस प्रकार दूर हो रहे हैं, प्रकृति अभी भी वही संकेत देती है, अपने में होने वाले परिवर्तन के संकेत जैसे हमेशा से वो देते आई है वैसे ही आज भी देती है, लेकिन लोग बदल गए हैं, लोग प्रकृति से दूर हो गए हैं, प्रकृति द्वारा दिए गए संकेतों को वो समझ नहीं पाते हैं और उसमें निहित जो सुंदरता है वो भी, उससे भी मनुष्य जो है अपने आप को स्वयं को दूर कर चुका है। ये कविता इस बात को संकेत करती है। एक बार फिर से दोहरा लेते हैं कविता को। जैसे बहन दा कहती है, ऐसे किसी बंगले के किसी तरु पर कोई चिड़िया कूकी। जिस तरीके से किसी बंगले में मौजूद एक तरु है अशोक का, जिस पर चिड़िया बैठ के कूकती है, जितना स्नेह भरा मीठा और प्यारा वो लगता है, उतना ही प्यारा वह जब एक छोटी बहन अपने भाई को दा कह के पुकारती है, वैसे ही मिठास और वैसा ही स्नेह वहाँ से भी मिलता है। चलती सड़क के किनारे लाल बजरी पर चुरमुराए पांव तले ऊंचे तरुवर से गिरे हुए बड़े बड़े पियराए पत्ते, ऊंचे ऊंचे पेड़ों से बड़े बड़े पत्ते जो पीले पड़कर ज़मीन पर गिर गए हैं और हवा के ज़रिए इधर से उधर लुढ़कते फिर रहे हैं और सड़कों पर लोगों के आने जाने की वजह से उनके पैरों के नीचे पड़ रहे हैं तो वो चुरमुराने की आवाज़ दे रहे हैं। कोई छः बजे सुबह गर्म पानी से नहाई हो, खिली हुई हवाई फिरकी सी आई और चली गई। और हवा जो है वो सुबह सुबह ऐसा लगता है जैसे गर्म पानी से नहा कर आई हो और फिरकी की तरह घूमती हुई हमारे करीब तक आती है और हमसे हमारे करीब आकर वापस वैसी फिरकी सी घूम कर चली जाती है। ऐसे ही फुटपाथ पर चलते चलते उन्होंने, कवि ने एक दिन ऐसा ये सारे संकेत जो है महसूस किए, जो कि सारे संकेत जो हैं वसंत के आने के थे, लेकिन कवि जो है इन चीज़ों को समझ नहीं पाया। अगले दिन उनको ये पता लगता है कि वसंत आ गया है और ये चीज़ उन्हें कैलेंडर से मालूम हुई कि इस बार इस महीने को वसंत पंचमी होएगी। और इस चीज़ का प्रमाण देने के लिए जब दफ्तर में छुट्टी हुई तो यह चीज़ प्रमाणित हो गई कि वसंत आ गया है।